मुश्किल नहीं है कुछ भी यदि ठान लीजिए। PANACEA Coaching संस्थान उमराव जान फ़िल्म के इस गाने को जो है चरितार्थ कर दिया है।
आप जो बोले ज़ीरो भी बनेगा हीरो, आपको सही, आप सही सुने हैं, ज़ीरो भी सही में यहाँ हीरो बनता ही है। आज जो हम आपके सामने बोल रहे हैं, आप जो मैं पर आपके सामने बोलना शायद नसीब वाले को ही मिलता है। अगर सूरज की तरह हमको चमकना है तो सूरज की तरह जलना भी होगा। तो तो सर हमारे गुरुजन जो है सूरज की तरह चल जलते थे और सूरज की तरह हम आज चमक रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
आपके सामने आपको लगता होगा कि सर चार सौ सत्तर नंबर लाया है, तीन सौ तिरसठ में इतना बोल रहा है, तो तीन सौ तिरसठ हमारे लिए बहुत बहुत ज़्यादा है।
नमस्कार, आप देख रहे हैं KAR News और मैं हूं आपके साथ लवली राज। कल बिहार बोर्ड क्लास टेंथ की रिजल्ट जारी की गई है। ऐसे में सबकी निगाहें वहां रहती है कि कौन से बच्चे ने कितना बेहतर किया है। मैं आप सभी को बता दूं, जहां मैं अभी मौजूद हूं उस कोचिंग संस्थान का नाम PANACEA Coaching Centre है, जो कि मधैपुर गांव में पड़ता है, जो कि एक देहाती एरिया है। यहाँ पे यहाँ के सभी बच्चे मौजूद हैं। तो चलिए हम आप सभी को उनसे मिलाते हैं और उनसे जानते हैं कि आखिर यहाँ तक वो कैसे पहुँचे। क्या नाम हुआ आपका?
अभिषेक कुमार शर्मा।
कितना अंक प्राप्त हुआ है दसवीं क्लास में?
चार सौ सत्तर।
470। क्या लगता था आपको 470 आपको आ पाएगा?
जी बिल्कुल।
कैसे आप मेहनत किए थे? सबसे कॉमन सी क्वेश्चन है जो आप लॉकडाउन में कैसे पढ़ाई किए थे?
लॉकडाउन में सभी कोचिंग संस्था और स्कूल भी बंद थी, लेकिन यहाँ PANACEA Coaching Centre में सर ऑनलाइन क्लास लेते थे और सभी बच्चों को अच्छी तरह से पढ़ाते थे। उसके बाद जब खुली तो यहाँ नौ से चार तक कंटिन्यू पढ़ाते थे, सिर्फ बीच में थोड़ा देर छुट्टी देते थे लंच के लिए। उसके बाद नौ से चार तक कंटिन्यू पढ़ाते थे, जिसका प्रतिफल आज ये चार सौ सत्तर देखने को मिला।
आगे आप क्या बनना चाहते हैं?
आगे हम आईआईटी में मतलब अपना एग्ज़ाम दे के उसको क्रैश करना चाहते हैं।
और ये बताइए, सुनने में आया आपके गुरुजन ने बताए थे कि आप वेरिफिकेशन के लिए पटना भी गए थे, तो वहाँ पे आपको क्या-क्या किया गया, कै-, कैसा क्वेश्चन किया गया था, आप पूरा डिटेल्स में बतावे।
जी बिल्कुल। वहाँ गए थे, मतलब सीरियल एक नंबर दिया गया जिसके माध्यम से बुलाया गया और मेरा कैमरा में भी परिचय लिया गया। उसके बाद एक फ़ाइल था जिसमें कुछ फॉर्म थे, उसको भरे। उसके बाद छः विषय का अलग-अलग मेरा वेरिफिकेशन हुआ। उसके बाद फाइल हम जमा किए, उसके बाद मेरा हो गया।
आप ये बताइए, आपके पापा क्या करते हैं?
वो एक कारपेंटर है।
इनके पापा कारपेंटर हैं और ये 470 नंबर लाए हैं मैट्रिक में। तो आप, आपका सबसे बड़ा योगदान यहाँ तक लाने में किनका रहा है?
मेरे माता पिता का और मेरे गुरुजन का, दोनों का बहुत ही बड़ा योगदान है।
और मतलब मेरे गुरुजन मतलब अपने परिवार की तरह हमको पढ़ाए हैं, सब कुछ मतलब अच्छा से किए हैं।
जी बिल्कुल। आपका क्या नाम हुआ?
मेरा नाम अवनीश कुमार हुआ।
कितना नंबर आया?
मेरा 450 नंबर आया है।
अवनीश जी, आपको क्या लगता है इससे ज़्यादा आना चाहिए फिर या 450 ही सही है?
मेरे लिए तो इतना ही काफ़ी है। जितना हम लोग, जितना मेरे सर पढ़ाए उससे ज़्यादा ही यहाँ प्राप्त हुआ। मेरे सर ऑनलाइन क्लास लिए और जब खुली तो हम लोग को सारे बच्चे को बढ़िया से पढ़ाए और कोरोना का, कोरोना प्रोटोकॉल करते करते सबको पढ़ाए और सबको मतलब दूरी के साथ कोरोना का प्रतिपालन करने के लिए कहे और सबको अच्छी तरह से पढ़ाए।
तो आपके पढ़ाई करते समय आपका सबसे ज़्यादा सहयोग किसका रहा?
मेरे माता पिता का और मेरे सभी सर लोग का।
तो आगे चलकर आप क्या करना चाहते हैं?
आगे चल के मेरे पिता माता जो पिता जो कहेंगे वही करेंगे। अभी मेरा मकसद है पुलिस बनने का।
आपका मकसद है पुलिस बनने का। पुलिस बन के आप क्या कीजिएगा?
क्या देश की रक्षा करेंगे और सारे लोग को ठीक से रहने के लिए कहेंगे।
ठीक से रहने के लिए कहिएगा, लेकिन आप पुलिस बन के, पुलिस बन के क्या कीजिएगा? कुछ तो आप सोचे होंगे जो अभी पुलिस नहीं कर रहे हैं वो आप कीजिएगा, क्या लगता है आपको?
भ्रष्टाचार को तो सबसे पहले दूर करवाएंगे।
चलिए बढ़िया, ये पुलिस बनना चाहते हैं। और भी विद्यार्थी हैं। क्या नाम हुआ आपका?
आयुष कुमार।
आयुष जी, आपको कितना नंबर आया है?
चार सौ उन्नीस नंबर।
419 नंबर। क्या लगता है 419 नंबर ज़्यादा है?
मेरे लिए तो मतलब जिस जिस कोचिंग का एक स्लोगन है, अब जीरो भी बनेगा हीरो। मैं मतलब पहले पढ़ने में बहुत ही कमज़ोर था, लेकिन यहाँ आके मुझे मतलब ऐसा महसूस नहीं हुआ कि मैं पढ़ता नहीं हूँ। मेरे लिए चार सौ उन्नीस नंबर बहुत ही ज़्यादा है।
बहुत ही ज़्यादा है। आगे चल के आप क्या करना चाहते हैं?
आगे चलकर हम मतलब आर्मी आर्मी ज्वाइन करना चाहते हैं। और।
आर्मी ज्वाइन करना चाहते हैं। चलिए अच्छा है। क्या नाम हुआ आपका?
सोनू कुमार, तीन सौ तिरसठ नंबर।
आपको कितना नंबर आया है? तीन सौ तिरसठ। सुनने में आया है यहाँ की जीरो ही बनेगा हीरो। हाँ, तो आपको पहले कुछ नहीं आता था, आप जीरो थे, लेकिन आप यहाँ तक पहुँचे, इसके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
हम तो यहाँ के बारे में बहुत सारे बात कहना चाहेंगे।
जी
आप जो बोले जीरो भी बनेगा हीरो, आपको सही, आप सही सुने हैं, जीरो भी सही में यहाँ हीरो बनता ही है। और मैं तीन सौ तिरसठ जो नंबर लाया हूँ, ऐसे ही नहीं लाया हूँ, मतलब तीन सौ तिरसठ नंबर हमारे लिए और हमारे जैसे लोग के लिए बहुत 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 ज़्यादा हो गया। लेकिन ऐसी हम कोचिंग PANACEA Coaching Centre पर आए जो तीन सौ तिरसठ नंबर आया। और जो बोल, आज जो हम आपके सामने बोल रहे हैं, आप जो मैं पर आपके सामने बोलना शायद नसीब वाले को ही मिलता है, और पीसीसी पर बोलना तो भाग्यशाली वाले को। तो हम अपने आप को पेनेस, PANACEA Coaching Centre, इसका फुल फॉर्म हुआ PANACEA Coaching Centre.
जी, पीसीसी क्या हुआ, आप थोड़ा डिटेल्स। जी, इसका फुल फॉर्म हुआ। जी,
इस कोचिंग पर जो भी बच्चा आया है, जो भी आए हैं, वो तो यहाँ से कुछ अच्छा ही लेकर गए हैं, चाहे वो बोले चाहे ना बोले। हम तो यहाँ एक साल भी सही से नहीं पढ़े हैं, फिर भी हम तीन सौ तिरसठ नंबर लाए। इसका बस एक ही मतलब है, अगर सूरज की तरह हमको चमकना है तो सूरज की तरह जलना भी होगा। तो तो सर हमारे गुरुजन जो है सूरज की तरह चल जलते थे और सूरज की तरह हम आज चमक रहे हैं।
बिल्कुल बिल्कुल।
आपके सामने आपको लगता होगा कि सर चार सौ सत्तर नंबर लाया है, तीन सौ तिरसठ में इतना बोल रहा है। तो तीन सौ तिरसठ हमारे लिए बहुत बहुत ज़्यादा है और हमारे गुरुजन का आशीर्वाद रहा है तो तीन सौ तीन सौ तिरसठ है।
जी बिल्कुल, इनके कहने का मतलब था ये पहले जीरो थे, लेकिन आज PANACEA के कारण आज ये हीरो हो गए हैं। यहाँ के शिक्षक से हम जानते हैं कि यहाँ पे क्या खासियत है जो जीरो से हीरो हो जाते हैं बच्चे। सर से हम बात करते हैं, यहाँ के संस्थापक से। सर क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम विद्याभूषण हुआ।
सर कैसा लग रहा है आपको, आपका मेहनत आज सफल हो गया है, सारे बच्चे इतना अच्छा अंक प्राप्त करके आपका नाम रोशन कर दिए हैं, तो सर आप बत-, इस पर कुछ कहना चाहेंगे?
जी जी बिल्कुल, मुश्किल नहीं है कुछ भी यदि ठान लीजिए। PANACEA कोचिंग संस्थान उमराव जान फिल्म के इस गाने को जो है चरितार्थ कर दिया है। इस इस संस्था में नामांकित जितने भी छात्र छात्राएं थे उन सभी ने शत प्रतिशत रिजल्ट लाकर जो है ये प्रमाणित कर दिया है। और जो है मेरे यहाँ 92% बिरानवे प्रतिशत विद्यार्थी जो है फर्स्ट डिवीज़न से उत्तीर्णता तो प्राप्त किए हैं, साथ साथ जो है अभिषेक कुमार शर्मा जो है 470 नंबर लाकर इस सुदूर देहाती क्षेत्र के प्रतिभा को लोहा भी बनवाया है।
सर ये आप बताइए, आपके पढ़ाने के तरीके में क्या खासियत थी जो सुनने में आया है एक भी बच्चा यहाँ फेल नहीं किए हैं, तो इसके बारे में आप क्या कहना चाहते हैं?
हम बच्चों को जो है सबसे पहले उसको उससे कुछ पूछते हैं और देखते हैं उसमें क्या कमी है।
जी
फंडामेंटल से हम स्टार्ट करते हैं, शुरुआत करते हैं। बच्चों को, सभी बच्चों को अलग से हम समय देते हैं। और ख़ासकर जहाँ तक समय की बात है, ये बिजनेस पर्पज़ से नहीं, हम बच्चों को जो भी बच्चे हैं मेरे यहाँ दसवां में जो पास किए हैं, हम हर एक साल लगभग हम जो है बारह वर्षों से इस कोचिंग को चला रहे हैं और जो है सभी बच्चों को नौ बजे से चार बजे तक हम दसवां में पढ़ाते हैं उनको। और हर एक विषय को, हर एक विषय के एक्सपर्ट हैं हमारे चंदन सर हैं, मैनेजिंग डायरेक्टर शशि भूषण और जो है आरती कुमारी। ये जो है आरती जो है वर्ग प्रथम से लेके आठ तक पढ़ाती है। ये फंडामेंटल यानी बेसिक चीज़ ये मजबूत करती है और इसी हिसाब से जो है बच्चों को हम उसको परखते हैं। बच्चों को हम पढ़ाते भी हैं, बच्चों को पढ़ते भी हैं कि बच्चों को क्या चीज़ की आवश्यकता है, इस चीज़ को हम देने का प्रयास करते हैं।
सर सबसे बड़ी बात ये है कि आपके बच्चे इस साल एक भी बच्चे फेल नहीं किए हैं, तो सर इस पर आप क्या कहना चाह रहे हैं?
देखिए, ये पहली बार नहीं है, 2022 का रिजल्ट भी पहले इक्कीस से बेहतरीन रहा है। हम छः वर्षों से लगातार जो है शत प्रतिशत रिजल्ट हम देने में सफल हुए हैं। हम शत प्रतिशत रिजल्ट देते आ रहे हैं लगभग छः वर्षों से। हम हमेशा जो बच्चा जो है हमसे जुड़ा हुआ रहता था, ऑनलाइन के माध्यम से हो या ऑफलाइन के माध्यम से हो, हम इस तरह से पढ़ाते थे।
दोस्तों सबसे बड़ी बात ये, गुरु के बावजूद एक पेरेंट्स भी थे और बच्चे को ऐसे गाइड करते थे। तो चलिए और भी शिक्षक यहाँ पे हैं जिनसे हम बात करते हैं। क्या नाम हुआ मैडम आपका?
आरती कुमारी।
आरती जी, ये बताइए जो आप बच्चे को कैसे पढ़ाते थे?
हम जो है क्लास वन से लेकर के एट तक बच्चों को पढ़ाते हैं और जो है फंडामेंटल चीज़ें उसको मज़बूत करते हैं। और ये जो अभिषेक जो है, अभिषेक हो गया, अवनीश हो गया, जो अभिषेक जो है चार सौ सत्तर नंबर लाए हैं।
अभिषेक जो चार सौ सत्तर, जी जी।
जी, उसको जो है हम क्लास टू से जो है क्लास एट तक पढ़ाए हैं और आज जब हमको बहुत प्राउड फील हो रहा है कि ये बच्चे को हम पढ़ाएँ, इतना अच्छा नंबर ला के जो है अपने जो है पेरेंट्स को और गुरुजनों को और अपने समाज के लोगों को जो है सो इतना अच्छा योगदान दिया है।
मैं बता दूं आपको, मैं आरती मैडम के कारण ही ये सब संभव हो पाया है, क्योंकि शुरुआती की शिक्षा इन्होंने ही सबको दी थी। सर क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम शशि भूषण हुआ। सबसे पहले आपको बहुत बहुत धन्यवाद, क्योंकि ये सुदूर देहाती क्षेत्र पर जो है आप जैसे मीडिया का ध्यान आकृष्ट हुआ, ये सबसे बड़ी चीज़ है।
जी जी धन्यवाद। जी।
क्योंकि शिक्षा जो है हम समझते हैं मानव का मूलभूत श्रृंगार है, और आज हमारे सुदूर देहात के बच्चे जो है आज इतने परफॉर्मेंस कर रहे हैं। आपको मैं बता दूं कि यहाँ के छात्र आईआईटी जैसे संस्थान में भी एडमिशन लिए लेने वाले हैं। आईआईटी में 270 अंक लाए हैं। और आपको मैं ये बात बता दूं कि यहाँ पर जो है वनस्थली इंटरनेशनल स्कूल है, जो कि एक हम समझते हैं जो कि वहाँ पर बहुत सारे दूसरे देश के भी बच्चे पढ़ते हैं, आज वहाँ भी हमारे छात्र गए हैं।
जी।
और डीयू जैसे संस्थान में भी हमारे बच्चे एडमिशन लिए हैं, और मिरांडा हाउस जो कि सबसे अच्छा ये है। और हमारे आपको मैं बता दूं पिछले ये बारह वर्षों का ये मेरा सफ़र रहा है। ये बारह वर्षों में जो है हम पिछले सात सॉरी पाँच वर्षों पाँच छः वर्षों से हम शत प्रतिशत रिजल्ट दिए। आज मेरे बच्चे जो है कि टॉपर वेरिफिकेशन में गए, मैं भी टॉपर वेरिफिकेशन में गया था, मैं अभिषेक के साथ गया हुआ था। तो टॉपर वेरिफिकेशन में गए, आपको बता दें कि आज सत्रह लाख लगभग बच्चे जो है कि बिहार बोर्ड में एग्जाम दिए, उसमें हमारे छात्र का सुदूर देहाती क्षेत्र में के छात्रों का जो है टॉपर वेरिफिकेशन में बुलाना इस बार मेरे लिए एक सरप्राइज कहा जा सकता है। मेरे लिए नहीं, खासकर उस समाज के लिए सरप्राइज कहा जा सकता है हम जिस समाज से आ रहे हैं। आपको बता दें ये जो इनके पिता जो मनोज जी जो हैं एक कारपेंटर का काम करते हैं, और वो उनके माता पिता मात्र जो है प्राथमिक शिक्षा यानी पचमा पास कहिए उनको वो किए, और उनका बच्चा जो है आज जो है बिहार बोर्ड में परचम लहरा रहा है। तो कहीं ना कहीं हम समझते हैं कि हमारे जो है कि हमारे शिक्षक हमारे बड़े भाई विद्याभूषण जी और ये आरती जो कि ये प्राथमिक शिक्षक है, हम कहते ना है कि अगर स्तंभ का निर्माण हो जाए तो बड़े से बड़े बिल्डिंग का भी निर्माण किया जा सकता है। तो आज आरती को हम सबसे पहले तो हम आरती को दिल से धन्यवाद देना चाहते हैं कि ये इसने किस तरह का स्तंभ का निर्माण की कि आज हमें इस बिल्डिंग बिल्डिंग का निर्माण हो गया है। और प्रथम पड़ाव को जो है हम कहते हैं ना मैट्रिक जो है मैट्रिकुलेशन जो होती है प्रथम पड़ाव होती है, और ये प्रथम पड़ाव में जो है कि काफ़ी ज़्यादा जो है उत्सुक एक तीन चार सौ सत्तर अंक लाए हैं। हमारे बहुत सारे छात्र चार सौ इकसठ नंबर भी लाए हैं, चार सौ पचास नंबर भी, और बहुत सारे छात्र हैं जो कि हमारे यहाँ चार सौ प्लस लाए हैं और लाते हैं। और ये जो है कि ये इतना अच्छा परफॉर्मेंस किए हैं, तो वैसे पेरेंट्स भी शिक्षा जरूर लेंगे जो बच्चे को, जो हमारे समाज में बहुत सारे बच्चे जो है नहीं स्कूल कोचिंग नहीं भेज रहे हैं, तो शायद इनसे, इन मनोज जी से शिक्षा ले सकते हैं, नहीं। और हम आपको बता देना चाहता हूँ कि ये छात्र जो है कि हमारे यहाँ सी बी एस ई की भी पढ़ाई होती है, सी बी एस ई में भी बच्चे पढ़ते हैं। और आज देखिए कि हज़ारों हज़ारों लाखों लाख रुपया जो है अपने बच्चों पर पेरेंट्स खर्च करते हैं, लेकिन इनके बच्चे जो है मात्र जो है कि हम समझते हैं छः सौ रुपया हम फी लेते हैं इनसे लिए, लिए हैं, नहीं। इसके बाद जो है कि आज हमारा ये बच्चा सी बी एस ई बोर्ड में भी जो है कि सी बी एस ई बोर्ड में भी बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया है। और हम कहते हैं कि ये छात्र अगर सीखना हो, अगर आपको लगता है कि मैं कहना चाहता हूँ, अगर आपको लगता है कि हर चीज़ जो है प्राइवेट स्कूल से ही हो सकती है, तो आप इन छात्रों से सीख लीजिए। और बहुत सारे छात्र हैं, मैं कितना का एग्जाम्पल लूँ, हमारे बहुत सारे बहुत सारे छात्र अच्छे अथी किए हैं, तो ये छात्र ने काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस किया है ये। और साथ साथ में हम आपको इनके माता पिता को हम धन्यवाद देना चाहते हैं, क्योंकि ये जो है कि ये काफ़ी मेहनत करके जो है इन बच्चों को यहाँ तक पहुँचाते हैं। मैं इन सारे छात्रों को जो है मैं दिल से धन्यवाद देता हूँ कि जीवन में अधिक ऊंचाई तक चढ़े जाएँ। और मैं बता देता हूँ कि यही विवेक है जो कि आई I T में जो है दो सौ सत्तर अंक भी लाया है, यहीं का बच्चा है। बहुत बहुत धन्यवाद आपको और आपकी टीम को।
क्या नाम हुआ सर आपका?
मेरा नाम चंदन कुमार झा हुआ।
सर यहाँ पे आप कौन से सब्जेक्ट को पढ़ाते हैं?
मैम ऐसा देखा जाता है कि हर कोचिंग संस्थान में मैथ साइंस ये सब पर विशेष ध्यान दिया जाता है और ये हुआ लैंग्वेज सब्जेक्ट हिंदी संस्कृत या सोशल साइंस पर ध्यान नहीं दिया जाता। लेकिन हमारे कोचिंग संस्थान में ऐसी व्यवस्था की गई है। पहले भी इसी तरह से किया जाता था यहाँ भी, लेकिन इधर ऐसा देखा गया कि टॉप नहीं आ पाते थे बच्चे। फर्स्ट तो कर जाते हैं, फर्स्ट जो भी जिनका भी साइंस सब्जेक्ट ठीक रहा और मैथ ठीक रहा तो फर्स्ट कर जाते हैं, लेकिन टॉपर बनने के लिए हर सब्जेक्ट में पकड़ होनी चाहिए, इसीलिए सर का व्यवस्था हुआ यहाँ पर। और सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पर सर भी स्टेट क्वालिफाइड हैं और यहाँ सभी ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर हैं, तो हम लोग क्वालिटी की पहचान कराते हैं बच्चों को कि उनमें कमी क्या है, उसको दूर करने का हर संभव प्रयास करते हैं। इस साल मैंने हिंदी और संस्कृत की बच्चों को पकड़ बना दिया बढ़िया, और हमारी सफलता बच्चे खुद बता रहे हैं।
सर कैसा लग रहा है आपको जब आपको पता चल रहा है जो हमारे पढ़ाए हुए बच्चे आज सारा मेहनत सफल हो गया?
बहुत खुशी हो रही है। और सबसे बड़ी बात है कि क्वालिटी तो बच्चे के अंदर खुद रहता है, सिर्फ उसे विकसित करने का क्या स्टेबलाइजर में जो वोल्टेज बढ़ा देते हैं हम लोग ना <laughs> वही काम हम लोग करते हैं जो हम लोग टीचर का फ़र्ज है।
सर क्या नाम हुआ आपका?
मनोज शर्मा।
मनोज जी, आपको कैसा लग रहा है आपके बेटे ने 470 अंक प्राप्त किए हैं?
अच्छा लग रहा है।
चार सौ सत्तर अंक लाए।
आप जितना मेहनत करते थे आज वो सफल हो गया है क्या?
जी जी।
आपको लगता था मेरा बेटा ऐसा करेगा?
मालूम था इससे ज़्यादा भी नंबर लाएगा लेकिन थोड़ा कम हो गया।
अच्छा, इससे ज़्यादा नंबर लाएगा लेकिन कम हो गया। तो आगे आप बच्चे को क्या कराना चाहते हैं?
आगे पढ़ाएँगे उनको।
जो पढ़ना चाहे वो पढ़ाएंगे।
हाँ हाँ।
कुछ कहना चाहेंगे सभी छात्र छात्राओं को और उनके माता पिता और यहाँ के सामाजिक लोगों और उनके विद्यार्थी के जितने भी सगे संबंधी है उनको हम हृदय से साधुवाद करते हैं और अपेक्षा जाहिर करते हैं कि आगे भी यदि समाज के लोगों का और उनके माता पिता का सहयोग मिलता रहे तो निश्चित रूप से ये PANACEA COACHING संस्थान जो है राष्ट्र निर्माण के इस महती प्रयास को और अधिक ऊंचाई तक ले जाने में सफलता प्राप्त करेगा। Thank you.
जी, आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। तो मैं आज आप सभी को PANACEA COACHING CENTRE की सारी व्यवस्था को दिखाने का प्रयास की हूँ कि यहाँ के बच्चे कितना अंक प्राप्त करके कहाँ तक पहुँचने का प्रयास किए हैं, सब कुछ मैं आप सभी को बताने का प्रयास की हूँ। तो आज का कार्यक्रम मैं यहीं पर समाप्त करना चाहती हूँ। मैं फिर मिलती हूँ ऐसे ही अवसर के साथ, तब तक के लिए जय श्री राधे, जय हिंद।